नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub में आपका फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार चर्चा करेंगे मकर राशि न्यू ईयर 2019 के लिए 2019 का मकर राशि का फलादेश बताएँगे, कैसा रहेगा मकर राशि वाले, मकर लग्न वाले दोनों एक बार का इसको देख के प्रिडिक्ट कर सकते हैं, एक बार का इसको फॉलो करके चल सकते हैं। लेकिन राशि ज़्यादा मायने रखती है, क्यों कि राशि गोचर में जो भ्रमण देखना है, जैसे ये साल भर का प्रिडिक्शन देखना है, उसके लिए राशि को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जाता है। जैसी राशि है उसके हिसाब से प्लेनेट गोचर काम करते हैं। तो मकर राशि वालों व्यक्ति पर्सन को अभी कैसा फल देगा 2019 का ग्रह गोचर, उसके ऊपर थोड़ा संक्षिप्त में विचार करेंगे। मकर राशि शनि के घर की राशि और लग्नेश अभी भी जाके बैठा है ट्वेल्थ हाउस में। यहाँ लग्नेश का जाके बैठना ऐसे भी कोई अच्छा नहीं गिना जाता है। ऑलरेडी केतु का भ्रमण यहाँ चल रहा है, फिर भी आपको एक बहुत अच्छी राहत होने वाली है। छः तीन दो हज़ार उन्नीस से मार्च महीने की जो छः तीन दो हज़ार उन्नीस की जो डेट्स है, उससे राहु का जो भ्रमण है वो आपका यहाँ से हटके आ जाएगा सिक्स्थ हाउस में। यहाँ अभी कर्क राशि में चल रहा है, केतु चल रहा है आपकी राशि के अंदर। ये दोनों प्लैनेट्स चेंज होके आ जाएँगे, सिक्स्थ हाउस में राहु आ जाएगा और यहाँ आ जाएँगे केतु महाराज शनि के साथ। ये एक आपके लिए बहुत ही अच्छा पॉजिटिव पॉइंट है। जो आपके वाद विवाद पार्टनर से हो रहे थे, बिजनेस पार्टनर से हो रहे थे, लाइफ पार्टनर से हो रहे थे, अगर आप लिव इन रिलेशनशिप में है तो उसमें भी काफ़ी आपको बैर करना पड़ रहा था, हर तरीके से आपकी हार हो रही थी, आपकी नाकामयाबी हो रही थी, उसमें काफ़ी हद तक अभी आपको पॉजिटिव पॉइंट दिखना चालू हो जाएँगे। क्योंकि यहाँ सिक्स्थ हाउस में राहु बहुत ही अच्छा गिना जाता है, बहुत ही सुपर डुपर यहाँ गिना जाता है। मिथुन राशि का राहु, उच्च का राहु जब सिक्स्थ हाउस में आता है तो वो व्यक्ति पर्सन को बहुत ही अच्छा फल देता है, बहुत ही अच्छा उसको आगे फ्यूचर अपना बनाता है। इसके लिए यहाँ जो राहु है वो आपके लिए काफ़ी अच्छा गिना जाएगा, दुश्मनों को परास्त करेगा, आपकी जो भी लायबिलिटी है, जो आपका कर्जा है उसको ख़त्म करेगा। अभी तक आप लायबिलिटी में जो जी रहे थे वो काफ़ी हद तक आपकी ख़त्म होने वाली है, क्योंकि यहाँ राहु का भ्रमण बहुत ही सुपर डुपर है। केतु ऑलरेडी यहाँ ट्वेल्थ हाउस में है, तो जो भी व्यक्ति पर्सन, भाई बहन या स्टूडेंट वर्ग अपने बाहर जाने की इच्छा रख के बैठे हैं, आउट ऑफ कंट्री, विदेश गमन के लिए वो उत्सुक थे, तो उनके लिए ये एक शुभ समाचार है कि यहाँ का केतु उनको बाहर भेज सकता है। काफ़ी हद तक इनको बाहर से रिलेशन में अच्छा एक रिजल्ट मिलने वाला है। स्टूडेंट वर्ग को भी, भी वीज़ा मिल सकता है। जैसे यहाँ केतु आएगा छः तीन उन्नीस के बाद आप वीज़ा रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ ऑलरेडी शनि बैठा हुआ है। लेकिन जैसे ही केतु आएगा, केतु की काम बहुत ही अच्छा आपको फल देना है। इसके लिए यहाँ केतु आपको बाहर से रिलेशन में या बाहर से लगती चीज़ों में काफ़ी कामयाबी दे सकता है। आपके जो कोर्ट कचहरी से जो केस चल रहे हैं उसमें भी अच्छा एक रिजल्ट आ सकता है, आपके फेवर में आ सकता है। यहाँ केतु आपके साथ यदि अन्याय हुआ है या कुछ खोटा हुआ है या आपके साथ कुछ बुरा हुआ है कोर्ट के अंदर, आपकी कोई सुन नहीं रहा है, तो यहाँ जैसे ही केतु आएगा तो कोर्ट में आपकी एक विजय होगी, आपको कोर्ट में एक रिजल्ट अच्छा मिलेगा, पॉजिटिव आपके लिए एक सिंथम से समाचार वहाँ से आ सकते हैं। यहाँ गुरु रहेगा साल भर, नवंबर तक यहाँ गुरु बैठने वाला है। पाँच ग्यारह दो हज़ार उन्नीस तक गुरु का जो भ्रमण है इलेवेंथ हाउस में, वो भी बहुत ही अच्छा गिना जाएगा, क्योंकि गुरु बैठा है इलेवेंथ हाउस में, लाभ स्थान में, दोस्तों से, ग्रुप सर्कल से अभी काफ़ी हद तक आपको अच्छा लाभ मिल सकता है। और गुरु की जो दृष्टि है वो पड़ रही है अपने थर्ड हाउस पे छोटे भाई बहनों के ऊपर। तो छोटे भाई बहनों से जो आपके रिलेशन बिगड़े हुए थे या उसमें कोई भी मन मोटा हुआ था, तो यहाँ अच्छी तरह से वो प्रॉब्लम निकल जाएंगे और उनसे आपकी सुलह वगैरह भी हो सकती है। गुरु का जो सातवीं दृष्टि है वो पंचम हाउस के ऊपर है। जो विद्यार्थी वर्ग मकर लग्न मकर राशि वाले हैं तो उनके लिए भी एक शुभ समाचार है कि अभी विद्या में भी उनका मन लगेगा, स्टूडेंट वगैरह को भी एक अच्छी स्कॉलरशिप मिल सकती है या बाहर से भी उनका कोई ऐसा स्टूडेंट वीज़ा वगैरह भी लग सकता है और पढ़ाई आपकी अच्छी तरह अभी आपके हाथों से कामयाबी के एक आसार दिखते नजर आएंगे। और गुरु की जो लास्ट जो नज़र है, नवम दृष्टि है, वो है पार्टनरशिप के ऊपर। अपने लाइफ पार्टनर, बिजनेस पार्टनर, जो आपके रिलेशन बिगड़े हुए थे, जो आपके लाइफ पार्टनर से या बिजनेस पार्टनर से जो भी आपने मन मोटा हुआ था, वो अभी धीरे धीरे उसमें एक चेंजेस आएगा, सुधरते हुए नज़र आएंगे। जैसे ही राहु यहाँ से निकलेगा, गुरु की जो अमृत दृष्टि है इसकी यहाँ नज़र पड़ेगी, तो आपको काफ़ी हद तक लाइफ पार्टनर में भी, बिजनेस पार्टनर में भी, या अपना जो बिजनेस चल रहा है उसमें भी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने के आसार यहाँ दिख रहे हैं। गुरु आपको बहुत ही अच्छा फल देंगे। इसलिए मकर राशि वालों के लिए यहाँ एक शनि का जो पॉइंट चल रहा है, तीस चार को शनि वक्री हो रहा है, वो अठारह नौ तक रहेगा। तो उस पीरियड में थोड़ा आपको तकेदारी रखनी है, थोड़ा संभल के काम करना है, कोई नया काम चालू नहीं करना है और जो भी काम चल रहा है उसमें प्रिकॉशन पहले लेना है, क्योंकि ये पीरियड्स आपके लिए थोड़ा तकलीफ खड़ी कर सकता है।
फिर भी ओवरऑल जो आपका मेन पॉइंट है वो यहाँ से निकल जाएगा। एक तो आपका क्या केतु का जो ब्रह्मन है राशि में से वो निकल जाएगा। साढ़े साती का प्रभाव आपको चालू है, इसीलिए आपको यहाँ एक प्रिकॉशन लेने के लिए बोला है। थोड़ा प्रिकॉशन लेके चलेंगे, शनि की रेमेडीज़ करेंगे तो काफ़ी हद तक आपको राहत शांति मिलेगी। इसलिए मकर राशि वालों को एक ही एडवाइस है, छः दिन तक थोड़ा शांति से समय निकाल दीजिए। छः तीन उन्नीस के बाद आपका ही समय है और आपका ही सब काम बनने वाले हैं। इसलिए ओवरऑल 2019 मार्च के बाद जो भी मकर राशि मकर लग्न वाले हैं वो बहुत ही अच्छी प्रगति करेंगे, कामकाज उनका बढ़ेगा बढ़ेगा और बाहर से रिलेशन में बहुत हद तक आपको फ़ायदा नज़र आएगा। ऐसे और कई वीडियो लेके आऊँगा, तब तक के लिए नमस्कार।